माध्यपरदेश के बढ़वा कोट परिसर से दो शास्की स्कूलों को इंदौर के समाज उसेवी विशाल पाठर ने गोद लेकर जरजर हो चुकी स्कूली भवनों का करे 45 लाग रुपे की लागत से नमिनी करण करता है जिसका सुमबर को विदान सभादेश नरिंदर सेहं तौमन ने फीता काट कर लोकारपन किया इस अवसर बड़ नरिंदर सेहं तौमन ने कहा कि देश की अर्थ व्यवस्था को संजवालित करने में समाज सेवियों की महत्वपोन भूमिका रहती है हमारे जिवन में दान देनी की प्रवती सदीव बनी रहना चाहिए क्योंकि हमारी संस्कृती में दान का बड़ा महत्व है वही विशाल पाठक ने कहा कि हमारे परिवार का छोटा सा प्रयास है स्वन्नित भारत को बनाने में एक नीव रखी है पिताजी जर्मस्थली बढ़वा होने की वज़सी उनका मन था कि यहां सिक्षा के शेत्र में कुछ बड़े काम किये जाए इस दुरान पूर्व सांसद कृष्ण मुरारी मोगे सांसद यानेश्वर पाठिल विधाय के सचिन बिरला नपाध्यक्ष राकेश गुपता ने भी मंच से सभी को संभोधित किया और अपने विचार रखे हैं इस अबसर पर कलेक्टर कर्मवीर शर्मा, स्पी धर्मराज मीना, सुरेंद्र पंडिया, मिड्डू भातिया, प्रमेश विचवर्गी सहित, बड़ी संख्यामी भाजबा, प्रतिनिधी, छात्र और सिक्षिक मौजूद रहे इसी गाओं में ग्रहन करी है, तब जो स्कूलों की स्तिती थी, आज भी वही स्कूलों की स्तिती थी, स्कूलों की स्तिती में कोई परिवर्तन नहीं आया था, स्तितियां काफी खराब थी, तो हमने दो साल पूर्विया संकल्प लिया था, कि हमें हमारे ग्रह छेतर में जाक तो यहाँ पर भी सर्व सुविदायुक्त स्कूल बनाने का प्रयास किया है। यहाँ पर प्लास्टर उखड़ावा था। तो प्लास्टर करवाया है, पेंट करवाया है, वाटर पूफिंग करवाया है। तो यहाँ पर बच्चों के अंदर शिक्षा और संसकार, जो हमारा मूलबूत मंत्र है, वो शिक्षा और संसकार यहाँ पर बच्चों में डेवलफ हो, जिससे बढ़वा का विकास हो, और हम सुर्णिम बारत की नहीं हो रख सकता है। कितने रुपे खर्च करें हैं तीनों स्कूल ये वाले केंपस में, जिसमें हम अभी खड़ें, यहाँ कारिकरम था, यहाँ पर 45 लाग रुपे खर्च हुआ है, और उसके पहले जो टावर वेडी में, जिसका उद्गाटर नादानी जद्धी दिवड़ा जी ने किया था, लोगों से मैं सिर्फ यही संकेत देना चाहूंगा कि बढ़वा चेतर के जित्ते भी बुद्धी जी वर्क के लोग हैं, वरिष्ट लोग हैं, समाच से भी हैं, वो करपया स्कूल में आएं, आज स्कूल सरसुविदा युक्त हो गया है, इसके मेंटेनेंस की जिम्मेदारी वो लोग लें, और यहां पर आके बच्चों को पढ़ाने का दायत भी उठाएं, प्रेणा मेरे पूजी पिता जी से उनका काफी मन था, और आधरनी कृष्ण मुरारी मोगे जी जो हैं, उनका भी उद्देश ये था कि छात्रों के बीच में सिक्षा का संचार, तो आधरन स्कूल उसके जिनकदार किया जा रहा है, और विसे सुरुप से आपकी पहल पर ये पहल हो रही है, क्या कहना चाहिए? दूसरे विद्द्यालय का लोकार पनाज हुआ, और केवल ये स्कूल की बिल्डिंग बनाने तक सीमित नहीं है, इसके बाद में हम प्रयास करेंगे कि वहां पढ़ाई भी अच्छी हो, उन शिक्षकों से भी मेरी बाच्चित हुई है, और शिक्षक का अगर रुची और आवश्यक्ता होती है, तो हम शहर के अन्य लोगों को भी पढ़ाने के लिए वहां बेजते हैं, तो पहले वाले विद्द्यालय में ये हो रहा है, इसमें भी आगे हमारा, हमारी योजना यही है, कि इस धंक से सरकारी स्कूल भी, वो सरकारी न रहते हुए, असरकारी हो उस प्रियत्न का आज ये शुवारम बठा, माननी है, हमारे विद्दान सभा के अद्यक से नरेंसीं जी पुमर ने उसमें सहभाग किया, मैं उनको भी बढ़ाई देता हूं, और जनता से मैंने अपील की है, कि इस शिक्षा के शेत्र में कुछ न कुछ हमारा आगे भी सुवाज के शेत्र में सुवदाएं उपलब्द हों, इसका समाज को भी आगे आना चाहिए, मुझे प्रसनता है कि पाठक परिवार में आगे बढ़कर इस शेत्र में तीन स्कूलों का जोरोदार किया, अपनी तरब से रास्री का व्याय किया, आज पर तीनों विद्याले बहुत अच्छी अवस्ता में हैं, भवन ठीक होता है तो वातवन ठीक होता है, वातवन ठीक होता है तो बच्चों को अध्यन करने में और सुवदा होगी, ये सुवदा और बढ़े, तो पाठक परिवार से वांकी लोगों ने भी प्रणा लेन चाहिए, अगर कुछ स्कूल ऐसे शेत्र में हैं, तो उनका भी जिरोड़ोतार हो, ये मैं समस्ता हूं, समय के आवश्यक्ता है, मैं इस अफसर पर पाठक परिवार के भाव को अभी नंदन करूँ अभी अभी नंदन करूँ तो मद्वदेश में जो विपक्ष की जो भूम की तो तो प्रवाधि रहां तो आपने वोग लोग और आट इसके प्रकार ने की प्रवक्त स्कवें शावरिट जा। प्रतिपक्ष में जो पेंद्र के लोग सामाने तोर पर वो जुस्प्रकार की बयान बाजे करते हैं, उससे लोगकंत को और देश को दोनों को आगाग लगता है, कांग्रेस के नित्रत्त को इससे बाज आना चाले।